जाये पे पानी फिर जाये भूत होते हैं या नहीं इस पे बहस तो बहुत होती है पर सच छूट का फैसला अब मैं आप पर छोड़ती हूँ फागुन मुनिया की दोस्ती कम दुश्मनी ज़्यादा थी दोनों को आपस में घंटों बिठा कर बस किसी विशय पे चर्चा करवाना इसलिए मुकुन सर के लिए काफी आसान था मुनिया से ज्यादा उनको अपनी चहीदी फागुन से लगाव था इस बात से भलिभाती मुनिया वाकिव थी पर फिर भी एक लव्य की तरह वो अपने गुरु के लिए किसी भी हद तक जाने को तयार थी मुनिया की स्कूल में भरती होने के तुरंट बात से ही उनके भुगोल विशय के शिक्षक को उसकी काबिलियत का पता चल चुका था लेकिन उनके दिमाग में बस फागुन के लिए इससे चिंता बढ़ती ही जा रही थी दरसल गाओं के जमिनदार की एक लोती सुपुत्री थी फागुन ठाकुर जबकि जमिनदार के खेतों में रोजाना मजदूरी किया करते थे मुनिया के बापू ललन ललन के घर में जब मुनिया जैसी हुनहार बेटी पैदा हुई तो ठाकुर साहब भी गाओं वालों के जैसे उसके गुनों के बारे में जान चुके थे कुछ सालों बाद उनके ही सुझाव और सिफारिश से गाओं के सबसे अच्छे विद्याले में उनहीं के बेटी के कक्षा में ललन ने अपनी बिटिया का दाखिला करवा दिया था शुरुवाती दिनों में ही मुनिया ने फागुन के साथ दोस्ती बढ़ाने की काफी कोशिश की थी उसे ठाकुर साहब के एहसानों का भी ग्यान था जिस वजह से उसने वफादारी निभाने खातिर फागुन का दिल जीतना चाहा लेकिन फागुन बिलकुल भी अपने पिता जैसी नहीं थी दौलत और रुद्वे के दम पर उसमें घमंट कूट कूट के भरा हुआ था मुनिया को नीचा दिखाने का एक भी छोटे से छोटा मौका गवाना उसे गवारा नहीं था मुकुन्द भी उसके हाथों की कटपुतली बन चुके थे ठाकुर साब के पास जाकर फागुन के बारे में रोजाना बढ़ा चड़ा कर बोलते हुए उनकी जुबान नहीं थकती थी ठाकुर साब भले ही इससे सहमत नहीं होते थे पर ठाकुराईन उन पे इस वज़ह से सदैव महरबान हुआ करती थी मुकुन्द शहर से गाव में ट्रांसफर होकर आये हुए थे उनका रहन सहन गाव वालों से जरा भी मेल नहीं खाता था फागुन के कहने पर ठाकुराईन ने मुकुन्द सर के लिए अलग से पक्का घर और अच्छा पकवान बनाने वाला रसोईये का जुगार भी करवा दिया था हफ्ते में दो दिन के लिए मुकुन्द को शहर अपने बूढ़े माबाप को देखरे करने के लिए जाना पड़ता था पहले ही हफ्ते में उनके सर पे मानो आसमान तूट पड़ा था जब उन्हें ये पता चला था कि गाउं से शहर जाने का बस एक ही बस निकलती है वो भी बस सोमवार को ही चलती है अब ऐसे में शनिवार में स्कूल के क्लासेस खतम करके उनका शहर जाना नामुम्किन लगने लगा था पर जैसे ही बातों बातों में उन्होंने अपने कलास में इस विशय का जिकर किया तो अगले दिन से उनके लिए शहर जाने का उबाए ठाकूर साब ने निकलवा लिया अब वो हर शनिवार ठाकुर सहाब के कार में शहर जाते और सोमवार के वबस से काओं वापस आ जाते इसी तरह धीरे धीरे वो ठाकुर परिवार के एहसानों तले दबते चले जा रहे थे मुनिया के अवल आने पर उनको यही चिंता खाये जा रही थी कि अब अगर फागुन के एहंकार को जरा सी भी ठेस पहुच गई तो उनके उपर ही उसका सारा गुसा आकर बरसेगा बस एक मुनिया के रहते उनके सारे किये कराये पे पानी फिर जाएगा दिन बदिन स्कूल के हर सब्जेक्ट में मुनिया अपनी काबिलियत साबित किये जा रही थी हेड मास्टर जी भी अलग से अब उसके तारिफों के पूल बांधने लगे थे सारे टीचर्ज भी उसके अच्छे सोभाव और सम्मान करने पर उसके तरफ जुकने लगे थे बस एक मुकुन सर का दिल जीतने में मुनिया नाकाम्याब हो रही थी फागुन भी इसमें उनका साथ दिया करती थी मुनिया भले ही 13 साल की छोटी बच्ची थी पर उसकी गहरी सोच ने उसे जल्द ही इसका कारण बतला दिया था एक दिन राह चलते हुए मुकुन सर के साथ वो स्कूल के बाहर टकरा जाती है अपने बापू के खातिर वो उस दिन रोटिया लेकर खेतों में जाने के लिए निकली थी उसने सरल मन से मास्टर जी को यूँ अकेला पाकर मुस्कुराते हुए उनसे कहा मुकुन सर मैं अगर अबवल ना आऊं तो क्या आप मुझ से रूटना छोड़ दोगे अगर ऐसा है तो मैं जीतोड कोशिश करके इस बार क्लास में सेकेंड ही आ जाऊंगी आप चिंता मत कीजिए फागुन आप पे गुसा नहीं करेगी मुकुन ने उसके मासूम से सवाल पे पहली बार अपने अंदर के जमीर को जाकते हुए देखा उसने इंसानियत जताते हुए मुनिया के माथे पे हाथ फेरते हुए कहा नई बेटा तुम जैसी हो वैसी ही रहना किसी के लिए अपने आपको मत बदलना अबवल आओगी तो तुम्हारे भविश्य सुनहरे होंगे और तुम अपने बाबा की मदद कर पाओगी मेरी चिंता मत करो जिल मिलाते हुए नजरों से मास्टर जी के पेरों को छूँ कर दोरती हुई वहाँ से मुनिया मुकन सर के नजरों से ओजल हो जाती है कुईस कॉम्पिटीशन में जीतने के बाद मुनिया खुशी से फूले नहीं समा रही थी जर्च ने खुद ही ऐलान किया था कि जो इस बार ये कॉम्पिटीशन जीतेगी वह आगे के पढ़ाई के लिए स्कॉलर्शिप देंगे ललन के पास आकर अपनी खुशी जाहिर करते हुए मुनिया बोली पता है बापू अगर आज मुकुन सरने मेरी मदद नहीं की होती तो मैं कभी भी इस प्रतियोगिता में जीत नहीं पाती वो सबके सामने मेरे साथ सक्तिश पेश आते हैं उनकी मजबूरी है पर अलग से उन्होंने मेरे लिए किताबे ना कर दी मेरे हर उलजन में मेरा साथ दिये इसलिए इस बार टीचर्स डे पर मैं उनके लिए सब के सामने दो शब्त कहकर उनको शर्दान जली दूँगी ललन उसे मना करते हुए बोले लेकिन बिटिया इससे भागुन मिम साथ पूरा मन गई और ठकुरायन को गुस्सा आ गया तो उनके मुसीबत आ जाएगी तनिक ये भी तो समझ मुनिया का खिलता हुआ चहरा इस बात पर मुर्जासा गया ललन उसके मन की बातों को भापते हुए भूले पर तु उनके लिए अलग से अपने दिल की बात लिख के दे सकती है इससे उनको अच्छा भी लगेगा और उन पर कोई आज भी नहीं आएगी टीचर्स डे पे फागुनाच काफी वक्त बात बहुत खुश दिख रही थी आज उसके कही हुई स्पीच से ही स्कूल के सभी टीचर्स और हेड मास्टर को सम्मान देने का निर्ने लिया गया था सुबह से उस स्पीच को दिलो दिमाग में रट्टा मारे जा रही थी फागुन कई बार अपने सहेलियों के सामने वो रिहर्सल भी कर चुकी थी मंच पे कदम रखने पर फागुन ने देखा कि उसके माता पिता और पंचायत प्रधान भी वहाँ शामिल थे माइक्रोफून को एक हाथ में थामे उसने होटों पे हल्की सी मुस्कुराहट लाते हुए कहा मैं आज आप सब के आगे अपने सिक्षकों के प्रती श्रधा और सम्मान जताते हुए चंद अलपास कहने आई हूँ ये विद्याले मेरे पूजनिय दादा जी का बनवाया हुआ है और ये एक ऐसा विद्याले है जिसे उन्होंने और यहाँ पे उपस्तित सारे गुरुजनोंने बेहत प्यार और मेहनत के साथ संजोया है इसलिए यहाँ पे विराजमान सभी शिक्षकों और बढ़ों को सबसे पहले मैं नमन करती हूँ मेरे सारे शिक्षकों में से मैं खास करके मुकुंद सर की हमेशा से आभारी रही हूँ और आज इस खास मौके पे मैं मैं उनसे कुछ ऐसा कहना चाहती हूँ क्यों शायद अब तक मैंने उनसे कभी नहीं कहा होगा दरसल वो गुरु के नाम पे नाम पे कलंक है एक बुजदिल बेहुदा सोच रखने वाले इंसान है हाँ हमारे टुकडों पे पल कर भी उनकी इतनी हिम्मत आ गई है कि वो उस दो टके की मुनिया को अलग से ध्यान देने लगे थे उसे स्कूल के बाद छुप छुप के मुफ्त में पढ़ाया करते थे उन्ही के वजह से आज उस गरीब किसान की बेटी ने इंटर स्कूल क्विस कॉम्पेटिशन भी जीत लिया और उस वजह से उसे स्कॉलर्शिप भी मिल गई मुझसे वो दो साल की छोटी है पर फिर भी उसे मेरे क्लास में दाखिला मिल गया था वो जीत गई और मैं मैं हार गई मैं अपनी हार बरदाश्ट नहीं कर सकती ये जानते हुए भी उन्होंने बिना कुछ सोचे समझे उसका इतना साथ दे दिया मुकुन्द सर के संग-संग बाकी टीचर्ज भी मानों फागुन के ऐसे व्यवहार पर अपनी भाशा खो वैठे थे कुछ होश संभालते हुए ठाकुर सहाब की इज़द बचाने खातिर मुकुन्द तेजी से मंच की तरफ बढ़ने लगे उन्हें इस तरह अपने पास आते हुए देख फागुन आवाज में भारीपन लाते हुए बोली क्यों सर आप डर गए लेकिन आप क्यों दरेंगे चरी तो मैं थी अपने हार से आने वाले कल से जिस कल में मेरी जगा वो भिकारण मुनिया लेने वाली थी पर अब मुझे किसी बात का कोई खौफ नहीं क्योंकि मैंने अपने रास्ते के काटे को खुद ही कुए में ढकेल दिया है आपके लिए मीठे बोल लिखकर भेट पेश करने आ रही थी रास्ते पे मुझे मिली तो मैंने यूही आपके प्रती अपनी करवी सोच उसके सामने जाहिर कर दी बस फिर क्या था भिड़ गई मुझसे और फिर मैंने मौका देखके उसे वही बे यह मैं क्या बोल गई मुकान सर पापा मैं मैं कुछ से कुछ भी नहीं बोली यह मुझसे वो यह मुझसे वो बुलवा रही है मेरा यकीन कर यह मैं मैं मुनिया को मुकान सर उसके हातों को जकड़ते हुए बोले तुम्हें शरम नहीं आई एक मासूम नादान बच्ची को बिना किसी वजह से तुमने यूँ मा डाला इतना जहर भरा हुआ है तुम्हें मुझे अपने आप पे ग्रिन आ रही है कि तुम्हें मैंने अपना बेस स्टूडन्ट माना था मुझे अब गर्व है मुनिया पे जिसने मर कर ही सही पर कम से कम तुम्हारी सच्चाई यूँ सबके सामने उगलवा दी ठाकूर सहाब पुलिस को बुलवा चुके थे काफी मिन्नते करने पर भी उन्होंने ठाकूराईन और वैसे ही ललन भी उन्ही के जैसे एक पिता है उनकी बेटी को इंसाफ जरूर मिलना चाहिए और हो सकता है सजा मिलने पर फागून में आगे सुधार आ जाए जाते हुए एक आखरी बार मुकुन सर के चर्णों को छूकर उनकी तरफ देखते हुए फागून ने उन्हें चोकाते हुए कहा मैं तो आपको गुरु दक्षिना नहीं दे पाई पर आपने मुझे न्याय दिलाकर साबित कर दिया कि मैं गलत नहीं थी आपे इस स्कूल के बेस टीचर हो सर मैंने यही लिखा था उस कागस पे आपके लिए जीसे लेकर मैं आपके पास आ रही थी पर उससे पहले ही भागून ने मुझे खेर ठैंक्यू सर आपसे एक आखरी गुजारिश है बस यू ही आप अपना आशिरवाद इस गाउं के हर मुनिया पे बनाए रखना बस अब मैं चलती हूँ हैपी टीचर्स डे सर हैपी टीचर्स डे हैपी टीचर्स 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 टीचर्स